नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the teacher exam में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए साइकोलॉजी के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो TET, CTET, super TET, REET exam के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, जो साइकोलॉजी का पार्ट होता है वो काफ़ी टफ होता है, इसलिए मैंने आपके लिए जो क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं बहुत ही बहुत सारी बुक्स बुक्स का कलेक्शन करके उनसे इन क्वेश्चंस को सिलेक्ट किया है, जो आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन को और सुदृढ़ करेंगे। दोस्तों, ये अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। दोस्तों, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसे आप ज्वाइन कर लीजिए, जहां से आपको इस वीडियो के क्वेश्चंस के साथ आंसर भी मिल जाएंगे। पीडीएफ आप वहां से इन क्वेश्चंस की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। चलते हैं दोस्तों अपने क्वेश्चंस पर। क्वेश्चन नंबर एक है हमारा, निम्न में से आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? आपके ऑप्शन है A William James, option B Edward Thorndike, option C J B Watson या ऑप्शन डी गिलफोर्ड। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? विलियम जेम्स हैं, एडवर्ड थॉर्नडाइक हैं या जे बी वाटसन है या गिलफोर्ड हैं। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक किसे माना जाता है? तो जो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए विलियम जेम्स। दोस्तों आधुनिक मनोविज्ञान के जनक विलियम जेम्स को माना जाता है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में प्रकारवाद संप्रत्यय के जनक कौन है? आपके ऑप्शन है A Guilford, Edward Thorndike, option C William James या ऑप्शन डी जे बी वाटसन। बताइए दोस्तों प्रकारवाद संप्रत्यय के जनक कौन है? गिलफोर्ड हैं, एडवर्ड थॉर्नडाइक हैं या विलियम हैं, जे बी वाटसन है। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो एस दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी विलियम जेम्स। प्रकारवाद संप्रत्यय के जनक जो हैं वो विलियम जेम्स ही हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से आत्म संप्रत्यय की अवधारणा किसने दी है? बताइए दोस्तों आपके ऑप्शन है A J B Watson, B William James, C Guthrie या डी जेरोम ब्रूनर। बताइए दोस्तों सही ऑप्शन क्या होगा। आत्म संप्रत्यय की अवधारणा किसने दी है? बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा बी विलियम जेम्स। दोस्तों इसका भी ऑप्शन नंबर बी होगा और इसमें भी विलियम जेम्स ही सही ऑप्शन होगा। तीनों प्रश्न का एक ही उत्तर है विलियम जेम्स। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है? बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। निम्न में से शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है? आपके ऑप्शन है ए अल्फ्रेड बीने एवं Simon, option B William James, option C Thorndike या ऑप्शन डी जे बी वाटसन। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। शिक्षा के मनोविज्ञान के जनक कौन है? अल्फ्रेड बीने साइमन है, विलियम जेम्स है या थॉर्नडाइक है, जे बी वाटसन है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक जो है वो शिक्षा मनोविज्ञान के जनक हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
निम्न में से विनय साइमन बुद्धि परीक्षण के प्रतिपादक कौन है? आपको बताना है दोस्तों कि विनय साइमन बुद्धि परीक्षण के प्रतिपादक कौन है। आपके ऑप्शन है A William James, option B Alfred Binet एवं साइमंस, ऑप्शन सी थर्नडाइक या ऑप्शन डी टर्मन। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। विनय साइमन बुद्धि परीक्षण के प्रतिपादक कौन है आपको बताना है। आपके ऑप्शन है ए बी सी डी और सही ऑप्शन बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर आपका बी होगा, अल्फ्रेड बीने एवं साइमंस। अल्फ्रेड बीने एवं साइमंस जो हैं साइमन बुद्धि परीक्षण के प्रतिपादक हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से बुद्धि परीक्षण के जन्मदाता कौन है? आपके ऑप्शन है A Spearman, Thorndike, J B Watson या अल्फ्रेड बीने। दोस्तों बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। इसका सही ऑप्शन बताइए। निम्न में से बुद्धि परीक्षण के जन्मदाता कौन है? तो बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। ए बी सी डी में सही ऑप्शन बताइए दोस्तों क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा डी, अल्फ्रेड बीने। अल्फ्रेड बीने बुद्धि परीक्षण के जन्मदाता हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्न में सामान्य व विशिष्ट ऑब्लिक द्विखंड का सिद्धांत या द्वय शक्ति का सिद्धांत किसने दिया है? आपको बताना है दोस्तों सामान्य व विशिष्ट द्विखंड का सिद्धांत या द्वय शक्ति का सिद्धांत, दो तीनों जो हैं वो एक ही व्यक्ति ने दिए हैं, आपको बताना है वो यह सिद्धांत किसने दिया है। दोस्तों कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि द्विखंड का सिद्धांत किसने दिया है। ये कई बार एग्जाम में रिपीट किया गया है क्वेश्चन, लेकिन ये कभी-कभी अलग-अलग करके पूछता है, ये एक में नहीं पूछता है। मैंने तीनों एक में शामिल कर लिया है जिससे कि आपको सहूलियत हो और आप क्वेश्चंस में कंफ्यूजन ना क्रिएट करें। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। निम्न में से सामान्य व विशिष्ट द्विखंड का सिद्धांत, द्वय शक्ति का सिद्धांत किसने दिया है? बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए, स्पीयरमैन। स्पीयरमैन ने सामान्य व विशिष्ट द्विखंड का सिद्धांत व द्वय शक्ति का सिद्धांत दिया है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से बुद्धि संरचना, थ्री डी मॉडल, त्रियामी बुद्धि की संरचना किसने दी है? आपको बताना है दोस्तों बुद्धि संरचना या थ्री डी मॉडल या त्रियामी बुद्धि की संरचना किसने दी है। तीनों जो हैं वो एक ही ऑप्शन मतलब एक ही हैं, उनके नाम अलग-अलग हैं, तीनों को एक ही व्यक्ति ने दिया है। आपको बताना है ये किसने दिया है। बताइए दोस्तों आपके ऑप्शन है Thorndike, B J B Watson, C Guilford या डी क्लार्क हॉल। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। ये किसने दिया है बुद्धि संरचना, थ्री डी मॉडल है। थ्री डी मॉडल क्वेश्चन करके पूछता है, बहुत बार पूछा है। थ्री डी मॉडल या त्रियामी बुद्धि पूछा गया है कई बार। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर होगा सी, गिलफोर्ड। गिलफोर्ड ने बुद्धि संरचना, थ्री मॉडल, त्रियामी बुद्धि की संरचना जो है वो गिलफोर्ड ने दी है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
निम्न में से समूह खंड बुद्धि युग्म तुलनात्मक निर्णय बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? आपको बताना है दोस्तों, निम्न में से समूह खंड बुद्धि या युग्म तुलनात्मक निर्णय बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? आपके ऑप्शन है Thurstone, B Spearman, C Thorndike या जे बी वाटसन। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? किसने एक समूह खंड बुद्धि युग्म तुलनात्मक निर्णय बुद्धि का सिद्धांत दिया है? दोस्तों ऑब्लिक करके मैंने इसलिए लिखा है कि ये क्वेश्चन जो अलग अलग पूछ रहा है बार बार, मैं उसको मैंने उसको दोनों ऑप्शन को मैंने ले लिया है जिससे कि आपको सहूलियत हो जाए, इसलिए मैंने उनमें ऑब्लिक करके लिख लिया है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए थर्स्टन। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से संयोजनवाद का सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत या एसआर थ्योरी संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया है? बताइए दोस्तों, ये एसआर थ्योरी करके क्वेश्चन पूछता है। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? A Spearman, B Thorndike, C J B Watson या डी क्लर्क हल। बताइए क्लार्क हल। बताइए दोस्तों इसमें इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? किसने दिया है दोस्तों? ए बी सी डी में सही ऑप्शन बताइए। उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत, एसआर थ्योरी संबंधवाद का सिद्धांत और संयोजनवाद का सिद्धांत, ये तीनों एक ही हैं। बताइए इसको किसने दिया है? तो दोस्तों जो इसमें आपका ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा। थर्नडाइक ने ये तीनों सिद्धांत दिए हैं, थर्नडाइक इसका सही ऑप्शन होगा। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्न में समूह गतिशीलता का सन प्रत्यय सिद्धांत किसने दिया है? बताइए दोस्तों आपके ऑप्शन है A Spearman, option B Thorndike, option C R B Cattell या ऑप्शन डी कूट लेविन। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? किसने समूह गतिशीलता का संप्रत्यय सिद्धांत दिया है? बताइए दोस्तों Spearman, Thorndike, R B Cattell, Kurt Lewin. बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? ग्यारह नंबर का सही ऑप्शन बताइए दोस्तों इसमें सही सही ऑप्शन क्या होगा? तो जी हाँ दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा और आपका ऑप्शन नंबर होगा डी कूट लेविन। कूट लेविन ने समूह गतिशीलता का सिद्धांत दिया है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से सामीप्य संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया है? बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? थर्नडाइक, अल्फ्रेड बीने एवं Simon, option C Guthrie, William James. बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? सामीप्य संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया है? अल्फ्रेड दिया है, गुथरी ने दिया है, विलियम जेम्स ने दिया है, थर्नडाइक दिया है। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी गुथरी ने दिया है। गुथरी ने सामीप्य संबंधवाद का सिद्धांत दिया है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से साइन चिन्ह का सिद्धांत किसने दिया है? साइन या चिन्ह का सिद्धांत किसने दिया आपको आपको बताना है। आपके ऑप्शन है Kurt Lewin, option B Tolman, option C Thorndike, option D Guilford. बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? किसने साइन या चिन्ह का सिद्धांत जो है वो दिया है? बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा?
तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा बी टालमैन। टालमैन ने साइन या चिन्ह का सिद्धांत दिया है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से संभावना सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? आपके ऑप्शन है A Tolman, B Kurt Lewin, option C Thorndike या ऑप्शन डी गिलफोर्ड। बताइए दोस्तों इसमें से कौन सा सही ऑप्शन होगा? टालमैन, कुर्ट लेविन, थॉर्नडाइक, गिलफोर्ड में से किसने किसने संभावना सिद्धांत के प्रतिपादक माने जाते हैं? तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा ए टालमैन। टालमैन को संभावना सिद्धांत के प्रतिपादक माने जाते हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अग्रिम संगठक प्रतिमान का सिद्धांत किसने दिया है? आपके ऑप्शन है A J B Watson, option B David Ausubel, option C R B Cattell, option D William McDougall. बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? निम्न में से अग्रिम संगठक प्रतिमान का सिद्धांत किसने दिया है? ए बी सी डी में सही ऑप्शन बताइए दोस्तों इसमें से सही ऑप्शन क्या होगा? तो जी हाँ दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा बी डे सॉरी दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका बी ही होगा, डेविड आसवेल। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से भाषी सापेक्षता प्राकल्पना का सिद्धांत किसने दिया है? आपके ऑप्शन है A Clark Hull, option B R B Cattell, option C Thomson या ऑप्शन डी ली हार्प। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? भाषी सापेक्षता प्राकल्पना का सिद्धांत किसने दिया है? ए बी सी डी में सही ऑप्शन बताइए दोस्तों कौन सा सही ऑप्शन होगा? तो दोस्तों जो इसका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा डी ली हार्फ। ली हार्फ ने प्राग भाषी सापेक्षता प्राकल्पना का सिद्धांत दिया है, ऑप्शन नंबर डी। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से मनोविज्ञान का व्यवहारवादी सिद्धांत किसने दिया है? आपके ऑप्शन है A Clark Hull, option B J B Watson, option C Thomson या ऑप्शन डी विलियम मैकडूगल। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? मनोविज्ञान का व्यवहारवादी सिद्धांत किसने दिया है? बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा B J B Watson. J B Watson ने जो मनोविज्ञान का व्यवहारवादी सिद्धांत है उन जे बी वाटसन ने दिया है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको बताना है कि अधिगम अवस्थाओं के प्रतिपादक कौन थे? आपके ऑप्शन है A J B Watson, option B Clark Hull, option C Jerome Bruner, option D William McDougall. बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? अधिगम अवस्थाओं के जो प्रतिपादक हैं वो कौन थे? बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? ए बी सी डी में सही ऑप्शन बताइए। तो दोस्तों इसमें जो आपका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा C Jerome Bruner. Jerome Bruner जो थे वो अधिगम अवस्थाओं के प्रतिपादक थे। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
निम्न में से अधिगम या व्यवहार का सिद्धांत किसने दिया है? आपके ऑप्शन है A Thomson, option B Clark Hull, option C J B Watson या option D R B Cattell. बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? ए, किस व्यक्ति ने अधिगम या व्यवहार का सिद्धांत दिया है? Thomson, Clark Hull, J B Watson या आर बी कैटल, किस व्यक्ति ने दिया है? तो दोस्तों इसमें जो आपका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा बी क्लार्क हल। क्लार्क हल ने अधिगम या व्यवहार का सिद्धांत दिया है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक कौन है? आपको बताना है क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक कौन है। आपके ऑप्शन है A Thomson, B Thurstone, R B Cattell या थर्नडाइक। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? कौन व्यक्ति हैं जो क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक हैं? बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। दोस्तों अगर आपको video पसंद आई हो तो video को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट करके आप हमें बताइए कि आपके 50 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस, सॉरी दोस्तों 25 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। बताइए दोस्तों 20 नंबर क्वेश्चंस का इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक कौन है आपको बताना है। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा बी थर्स्टन। थर्स्टन जो है क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से समदृष्टि अंतर्विधि के प्रतिपादक कौन है? बताइए दोस्तों। R B Cattell, option B Thomson, option C Thurstone व चेओ या ऑप्शन डी थर्नडाइक। बताइए इसमें दोस्तों कौन सा सही ऑप्शन होगा? समदृष्टि अंतर्विधि के प्रतिपादक आपको बताना है कौन है। थॉमसन है, थर्स्टन व चेओ हैं या थर्नडाइक हैं, आर बी कैटल हैं। बताइए इसमें कौन सा सही ऑप्शन होगा। तो दोस्तों जो इसका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी थर्स्टन व चेओ। थर्स्टन व चेओ समदृष्टि अंतर्विधि के प्रतिपादक हैं। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों 22। आपको बताना है कि न्यायदर्श व प्रतिदर्शन वर्ग घटक बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? आपके ऑप्शन है A Thorndike, option B R B Cattell, option C Thomson या थर्स्टन। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? न्यायदर्श या प्रतिदर्शन वर्ग घटक बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? थर्नडाइक ने दिया है या आर बी कैटल ने दिया है या ऑप्शन सी थॉमसन ने दिया है या ऑप्शन डी थर्स्टन ने दिया है। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी थॉमसन। थॉमसन ने न्यायदर्श या प्रतिदर्शन वर्ग घटक बुद्धि का सिद्धांत दिया है। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको बताना है कि तरल ठोस बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है। बताइए दोस्तों तरल ठोस बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? आपके ऑप्शन है Thomson, option B David Ausubel, option C R B Cattell या ऑप्शन डी थर्स्टन। बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? तरल ठोस बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? ए बी सी डी में सही ऑप्शन बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा C R B Cattell. R B Cattell ने जो तरल ठोस बुद्धि है उसका सिद्धांत दिया है आर बी कैटल। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
आपको बताना है कि प्रतिकारक विशेषक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं। आपके ऑप्शन हैं थॉमसन, थर्नडाइक, आरबी कैटल, थर्स्टन। बताइए प्रतिकारक विशेषक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है। बताइए दोस्तों, आपके option A Thomson, B Thorndike या सी आरबी कैटल या डी थर्स्टन। बताइए इसमें दोस्तों सही ऑप्शन क्या होगा। प्रतिकारक विशेषक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो दो दोस्तों इसमें आपका सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा सी आरबी कैटल। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों ये हमारी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। आपको बताना है निम्न में से बुद्धि इकाई का सिद्धांत किसने दिया है। आपके ऑप्शन है ए थॉमसन, बी स्टर्न एवं जॉनसन, सी आरबी कैटल या डी डेविड ऑसबेल। बताइए दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा। बुद्धि इकाई का सिद्धांत किसने दिया है? तो दोस्तों इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर होगा बी स्टर्न एवं जॉनसन। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए। चलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपके लिए होमवर्क है, आपको हमें कमेंट बताना है इसका सही ऑप्शन क्या होगा। और आपके जो पचास ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हैं उसमें आपको बताना है कि आपके ट्वेंटी फाइव में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। दोस्तों हमारा लास्ट क्वेश्चन है जो आपके लिए होमवर्क है, आपको कमेंट में बताना है कि निम्न में से मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया है। बताइए आपके ऑप्शन है A David Ausubel, B William McDougall या सी आरबी कैटल या डी थर्स्टन। इसमें आपको बताना है कि मूल प्रवृत्ति का जो सिद्धांत है उस किसने दिया है, ये हमें कमेंट में बताइएगा। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट हमें ये बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। दोस्तों ऐसे ही हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे और अब आप आपकी तैयारी को और मजबूत बनाते रहेंगे। दोस्तों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।